हेलो व्यूअर्स एंड स्टूडेंट्स, आपका आज की नई क्लास नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज एक और नई और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के मैं आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। इस वीडियो में अपन देखेंगे कि किस प्रकार किस प्रकार से आपका जो थर्ड ईयर की फ़ाइल बनती है Geography की, आपकी Prectical की, वो कैसी बनती है, कैसी होती है, उसमें कौन सी चीज़ कहाँ लिखी जाती है। एक तरह से आप समझ सकते हैं कि BA 3RD YEAR और इंटीग्रेटेड थर्ड ईयर में जो भी फाइल बनती है Geography की Prectical के रिगार्डिंग, उसका आप डेमो देखेंगे या उसको आप समझेंगे आज, ठीक है ना। तो पूरी समझने की कोशिश करना। अ, मैं इसमें एक बच्चे की, मेरे स्टूडेंट की फ़ाइल है या उसका डेमो मैं आपको प्रस्तुत कर रहा हूँ, तो इससे आपको एक आइडिया हो जाएगा किस तरह से जमानी है फ़ाइल, क्या-क्या चीज़ें अंदर होनी कम से कम ज़रूरी है और कितने पेजेस कम से कम होना चाहिए, ठीक है। थर्ड ईयर आपका Plane Table Survey होता है, आपको पता है, जिसने किया उसको तो अच्छे से पता होगा, जिसने नहीं किया उसके लिए दिक्कत हो सकती है। तो जिन्होंने नहीं किया वो भी इसको देख करके थोड़ा बहुत समझ के ना अपने अंदर, अ, अपनी फ़ाइल कंप्लीट कर सकते हैं। तो, अ, अब इसमें दो तीन चीज़ें होती है कि फ़ाइल लेनी कौन सी होती है, तो बड़ा वाला जो ड्राइंग शीट आती है वो आपको लेनी होती है। उस ड्राइंग शीट पर ही आपकी Plane Table की चारों विधियाँ और प्रिज्मेटिक कंपास की चारों विधियाँ, ये प्रत्येक की दो दो यानी कि आठ तो ये हो गई, और प्रत्येक की दो दो यानी कि ये भी आठ, आठ और आठ सोलह तो यही हो गई। लेकिन, हाँ, टीचर ज़्यादातर क्या करते हैं, चार इसकी बनवाते हैं और चार इसकी बनवाते हैं। कोई कोई क्या करता है कि चार इसकी बनवाते हैं और दो इसकी बनवाते हैं, मतलब कम से कम छः से आठ तो आपको ये शीटें बनानी ही बनानी है, ठीक है। तो शुरू करते हैं सबसे पहले कि आपका, अ, क्या इसमें लिखा जाता है और क्या होता है। चार विधियां हैं, आपको पता होगी Plane Table, अ, सर्वे की, ठीक है ना। Plane Table यानी कि, अ, समतल सर्वेक्षण, ठीक है ना। तो उसमें चार विधियां, पहली विधि है आपका विकिरण विधि, फिर है प्रतिच्छेदन विधि, फिर है ओपन ट्रैवल्स मेथड और लास्ट है आपकी क्लोज ट्रैवल्स मेथड, यानी खुली माला रीति और बंद माला रीति। ये चारों के चारों उसमें भी आएंगे, किसमें, प्रिज्मेटिक कंपास के अंतर्गत, ठीक है। तो पहले अपन पहली शीट क्या होगी वो बता देते हैं। तो जो ये मेरे स्टूडेंट का है उसको, उसका मैं आपको बता नहीं सकता प्राइवेसी की वजह से कि आगे क्या लिखना होता है। पहली शीट पर आपका कॉलेज का नाम आएगा, फिर आपका नाम आएगा, पापा का नाम आएगा, रोल नंबर आएगा, सब्जेक्ट नाम आएगा और सब्जेक्ट टीचर के नाम आएगा और सब्जेक्ट टीचर के हस्ताक्षर आएंगे। ये चीज़ होनी चाहिए फ्रंट पेज पर, ठीक है। उसके बाद पहला पेज क्या होगा, तो आपका पहला पेज होगी प्लान, प्लान ऑफ, जैसे मेरे कॉलेज का नाम है अरावली पीजी महाविद्यालय, तो वो लिखा है जहाँ भी ये प्लान बनाया गया है, यानी Plane Table का प्लान बनाया गया है, उस क्षेत्र का नाम उस सीट पर सबसे पहले ऊपर होना चाहिए। तो देखते हैं जैसे कि आपका कॉलेज का कुछ भी नाम है तो वो सबसे पहले आगे आएगा। जहाँ पर भी आपने जिस क्षेत्र का भी अध्ययन किया है, अवलोकन किया है Plane Table के माध्यम से या प्रिज्मेटिक के माध्यम से, उसका नाम सबसे पहले आएगा। तो जिस एरिया का आपने सर्वेक्षण किया वो नाम सबसे पहले, और सेकंड जिस मेथड से या जिस विधि से या जिसके द्वारा, किसके द्वारा कर रहे हैं अपन, तो Plane Table Survey कर रहे हैं। विधि कौन सी यूज़ कर रहे हैं, तो रेडिएशन मेथड, जिसे विकिरण विधि बोला जाता है, ठीक है, वो लिख दिया। ये हो गया आपका ऊपर लिखना क्या है। फिर नीचे तो जो शीट आपकी बनेगी सो जैसी है वैसी बनेगी, बीच में आपकी पूरी शीट रहेगी। ये एक जो आपका ए है यानी कि स्टेशन है। अब इसके साथ साथ इसके क्या और बनेंगे, इसका बनेगा एक इंडेक्स, जो या तो यहाँ पर होगा या फिर यहाँ पर होगा, दो के अलावा किसी तीसरी दिशा में इंडेक्स नहीं हो सकता है। तो इंडेक्स में जैसे आपने यहाँ पर क्या लिया, एक तो ये लिया है, फिर पेड़ लिए, फिर जाली ली है, फिर जैसे ये डोर लिया है, जो भी इंडेक्स में आपने अंदर अपनी सारणी में शो किया है वो यहाँ पर इंडेक्स में शो करना होता है। और नीचे लास्ट में आपके यहाँ प्रत्येक फाइल में बनेगी क्या, मापनी बनेगी। क्या बनेगी, मापनी। तो मापनी बनाना आपने फर्स्ट ईयर में सीखा होगा, तो नीचे उसका आरएफ निकाल करके मापनी बनाई जाती है। इसके बाद आपका अगला आता है, अ, अगली आपकी जो है, अ, शीट आती है, सेकंड शीट आपकी, तो वो क्या रहता है, अ, पहली हो गई आपकी, हम्म, प्रतिच्छेदन विकिरण विधि, सॉरी, तो विकिरण या तो दो बना लो या एक बना लो, कम से कम एक तो आपको बनानी ही बनानी। जैसे अगली है ये प्लान ऑफ अरावली पीजी महाविद्यालय फ्रंट एरिया, ठीक है, फिर वही Plane Table Survey, वही रेडिएशन मेथड, वही एक सेक्शन ले लिया और एक क्षेत्र का बच्चों ने अवलोकन कर लिया। फिर उसकी भी क्या बन जाएगी इंडेक्स, और उसकी भी क्या बन जाएगी आपकी स्केल बन जाएगी। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के भी आप समझ सकते हो और अपने एरिया अनुसार सर्वेक्षण करके बना सकते हो। अगर आपको Plane Table Survey कैसे किया जाता है, इसकी विधियाँ का उपयोग कैसे किया जाता है, अगर वो सीखना है तो मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर लिखना कि सर आप मुझे वीडियोस के माध्यम से बता दीजिए Plane Table Survey किया कैसे जाता है, अगर आपके कॉलेज में नहीं करवाया गया है तो मैं बता दूँगा आपको, ठीक है। और एक चीज़ एक और रह गई, यहाँ पर जो उत्तर पूर्व में हमेशा क्या लिखा जाता है, आपका नॉर्थ दिशा लिखी जाती है, ठीक है ना। ये नॉर्थ दिशा लिखनी बहुत ज़रूरी होती है। जब आप दिशा सूचक यंत्र की सहायता से यहाँ पर रखते हैं और उत्तर दिशा का निर्धारण करते हैं तो ये करना बहुत ज़रूरी होता है शीट पे सबसे पहले, ठीक है। आगे चलते हैं, अगली शीट, ये दो शीट हो गई, ये तीसरी शीट है आपकी। दूसरी विधि अब आप यहाँ पर आ गई है, देख रहे होंगे आप कि दो स्टेशन लिए, पहले अपनों ने एक एक स्टेशन लिए, अब कितने स्टेशन हैं, दो स्टेशन हैं, ए स्टेशन और बी स्टेशन। यानी कि अब कौन सा होगा, प्रतिच्छेदन। कौन सी विधि होगी, प्रतिच्छेदन। इसके अंतर्गत क्या किया जाता है, एक यहाँ से पॉइंट लिया जाता है और दूसरा यहाँ से, जहाँ पर भी वो इंटरसेक्ट होते हैं, जहाँ पर भी वो कटते हैं तो वो उस क्षेत्र का बिंदु होता है। इसमें आपका दूरियाँ मापने की ज़रूरत नहीं होती। दूरी केवल इसमें किसकी मापी जाती है? दो स्टेशनों के मध्य की दूरी। और इससे पहले वाली जो विधि कर रहे थे वो प्रत्येक बिंदु की दूरी उस स्टेशन से मापनी ज़रूरी होती थी, लेकिन इसके अंतर्गत ऐसा नहीं किया जाता। एक यहाँ से खींचा और दूसरा यहाँ से देखा, जहाँ पर भी वो कट रहे हैं वही वहाँ पर बिंदु हो जाता है। तो फिर वही प्लान ऑफ अरावली महाविद्यालय फ्रंट एरिया, ठीक है। फिर plane table survey method, intersection method, Hindi में बोलेंगे प्रतिच्छेदन विधि, ठीक है। जो क्षेत्र बना वो उत्तर दिशा लिख दी, इंडेक्स लिख दी और नीचे आपकी मापनी हो गई, ठीक है ना। ये चीज़ें चलती रहेगी। दो विधि देख लिया आपने, विकिरण विधि और प्रतिच्छेदन विधि। अगली भी ये भी प्रतिच्छेदन विधि है, ठीक है। अगले एरिया का बच्चों ने बनाया है, ठीक है। यही बेस लाइन बोलते हैं जिसे, दो स्टेशनों के मध्य की लाइन को क्या बोला जाता है, बेस लाइन। मैंने कहा था आपको इंडेक्स या तो पूर्व में हो सकती है या पश्चिम में, तो इसने जैसे यहाँ पर जगह थी तो यहाँ पर बना दी, ऊपर इंडेक्स लिखना जरूरी बच्चे ने नहीं लिखा है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और जहाँ तक हो सके मापनी सेंटर में रखने की कोशिश करना, ठीक है। ये जो मापनी जहाँ तक हो सके सेंटर में रखना। उत्तर दिशा हमेशा उत्तर पूर्व में रहेगी। फिर वही plan of Aravali garden area, plan plane table survey, intersection method, ठीक है ना, ये चीज़ होती है। अगली है आपकी ओपन ट्रांजिट मेथड, यानी कि खुली माला रीति। फिर एरिया वही सर्वे, Plane Table Survey और आपका ओपन ट्रांजिट ट्रावर्स मेथड, ठीक है ना, जिसे खुली माला रीति के नाम से जानते हैं। इसके अंतर्गत एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु, चार बिंदु, यानी कि बिंदु नहीं, स्टेशंस, दो से अधिक स्टेशंस लिए जाते हैं। किसके अंतर्गत? ओपन ट्रांजिट मेथड, यानी कि कोई ऐसा क्षेत्र आ गया जो एल रूपी है, यानी कि एल आकार में, तो यहाँ पर आपने रखा ये चीज़ बन गई, और फिर दूसरा ने रखा ये बन गई, तीसरा रखा ये बन गई, चौथा रखा ये बन गई। तो जब एल या कोई ऐसा क्षेत्र आ जाता है जहाँ पर दो स्टेशनों के माध्यम से नहीं बनाई जा सकती शीट, तब किसका इस्तेमाल किया जाता है? ओपन ट्रांजिट मेथड का, यानी खुली माला रीति का, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना। दो से अधिक जब भी स्टेशन होंगे वो कौन सी विधि होगी? खुली माला रीति, ठीक है। इसमें भी वही लिख दिया, फिर उत्तर दिशा, इंडेक्स और मापनी, ठीक है। ये कॉमन चीज़ें चलती रहेगी हर एक फाइल में। ये भी खुली माला रीति Plane Table Survey के अंतर्गत, ठीक है। इसको भी देख सकते हैं आप, डबल डबल उदाहरण है। ये भी खुली माला रीति है, ठीक है। अब आती है आपकी अगली बंद माला रीति, यानी कि क्लोज मेथड या क्लोज ट्रांजिट मेथड, ठीक है। अब इसमें जहाँ से पहला स्टेशन यानी ए लिया, फिर बी लिया, फिर सी लिया और लास्ट में कोई डी लिया, लास्ट में ये चारों के चारों एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, इंटरसेक्ट मिल जाते हैं। खुली माला में क्या होता था, ऐसे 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 करके आगे बढ़ के छोड़ देते हैं, लेकिन बंद माला में जो अंतिम बिंदु है और पहला बिंदु है दोनों आपस में मिलने चाहिए, तो ही उसे क्या कहेंगे, बंद माला रीति। तो इसमें एक, इसमें बहुत सारे आपके ले सकते हैं, दो तीन चार, जैसे चार इन्होंने बिंदु लिए, ठीक है। और ये चार ओर से इस गार्डन को बनाने की स्टूडेंट्स ने कॉपी की है।
कोशिश की है। जैसे आप देख सकते हैं फिर इधर नॉर्थ दर्शा रखा है, फिर नीचे वही आपकी मापनी आ गई और इधर आपकी इंडेक्स आ गई, ठीक है। मेथड का नाम क्या है? तो क्लोज ट्रांजिट मेथड, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान रखना। चार स्टेशन होते हैं या ज़्यादा भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार की ज़रूरत नहीं होती है। अगर चार लेना है तो ले सकते हैं, दस भी हो सकते हैं, पंद्रह भी हो सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि एक दो तीन चार संख्या में आपको बोलूँ, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान रखना। आगे चलते हैं, ये हो गई क्लोज मेथड। ये भी एक और है क्लोज मेथड का, Plane Table Survey का ही कोई क्षेत्र का बनाया बच्चों ने। इसके बाद आपकी आ, आती है प्रिज्मेटिक कंपास। कौन सी? प्रिज्मेटिक कंपास। आगे सभी का चित्र भी है, आपको दिखाऊंगा मैं। तो देखें प्रिज्मेटिक कंपास में क्या होता है, ग्रेजुएटेड रिंग होती है, कंपास होता है, उसके बीच में दिग्मान दी होते हैं, बियरिंग्स दी होती है। टोटल दिग्मानों की संख्या कितनी होती है? तीन सौ साठ। जीरो से शुरू होकर के कहाँ पर खत्म होता है? तीन सौ साठ, ठीक है ना। तो आपने जब पढ़ा होगा या देखा होगा प्रिज्मेटिक कंपास, तब आपने इस चीज़ को नोटिस किया होगा। बच्चे ने यहाँ एक चीज़ गलती की है, इसके बीच में यहाँ डोटेड लाइन आती है। जब भी स्टेशन खींचेंगे तो स्टेशन के ऊपर क्या होती है, डोटेड 90 डिग्री की लाइन होती है, उसी के द्वारा दिग्मानों को दर्शाया जाता है और शीट बनाई जाती है। तो एरिया हो गया, फिर प्रिज्मेटिक कंपास हो गया, और इसमें भी पहला मेथड कौन सा होगा? रेडिएशन मेथड, ठीक है ना। अगली विधि, अब इंटरसेक्शन विधि है किसकी? प्रिज्मेटिक कंपास की। तो ये दो हो गई और दो के बीच में ये बेस लाइन हो गई, ठीक है। वही यहाँ पर इसने इसमें कट गया शायद, नीचे चली गई है क्या मापनी, इधर इंडेक्स और ऊपर नॉर्थ दिशा। आगे चलते हैं, ये ओपन ट्रांजिट मेथड है किसका? प्रिज्मेटिक कंपास का। इसमें भी ये तीन चीज़ें, ये तीनों तरफ ये लाइन ऐसे होने 90 डिग्री ज़रूरी, तो ही वो प्रिज्मेटिक कंपास की कहलाती है। ये चीज़ ध्यान रखना। अगला है आपका क्लोज ट्रांजिट मेथड, किसका? प्रिज्मेटिक कंपास का। तो ये देखो इन्होंने तीन लिए और इस क्षेत्र को बनाने की पूरी पूरी कोशिश की है, तो अच्छा बनाया बच्चों ने। फिर इधर इंडेक्स आ गई आपकी और फिर इधर आपका सारणी आ गई, सॉरी मापनी आ गई। और इधर पूर्व में यहाँ से कट गया है, नॉर्थ दिशा हमेशा होती है, ठीक है। ये क्लोज हो गई। इसके बाद आपको चित्र कौन कौन से बनाते हैं, मैंने बता दिया आपको चार मेथड है, radiation, intersection, open transit, close transit. चारों के चारों किस में चलेंगे? इन दोनों में, यानी दोनों कौन से? प्रिज्मेटिक कंपास और Plane Table Survey, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना। अब इसके अलावा शीटों के अलावा, फील्ड वर्क के अलावा आपको कौन कौन से डायग्राम बनाने, कौन कौन से उपकरण के चित्र बनाने, वो देख लो। सबसे पहले आपका बनेगा कौन सा? Plane Table Survey. ये चित्र बनना ही बनना है, इसको फोटो खींच लेना या नेट से डाउनलोड कर लेना। इसके बाद बनता है आपका प्लेन टेबल के पार्ट्स कौन कौन से होते हैं, ऊपर क्या होता है, नीचे क्या होता है, कैसे इसका चित्र बनेगा। उसके बाद और प्लेन टेबल में क्या क्या चीज़ें यूज़ होती है, बटरफ्लाई नट किसे कहते हैं, ट्राइपॉड स्टैंड किसे कहते हैं, ये आपको पता होगी। बटरफ्लाई नट इस ट्राइपॉड स्टैंड के नीचे से जो ऊपर की प्लेन टेबल होती है उसको कसने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ट्राइपॉड प्लेन टेबल को सहारा देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कन्वेंशनल सिम्बॉल्स, ये सिम्बॉल्स जो जो होते हैं वो सब आप पढ़ लेना, देख लेना, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के जूम करके ने इनको बना लेना। ये एग्जाम में भी पूछे जाते हैं।
वाइवा वगैरह में या जब तुम्हारा लिखित एग्जाम होता है तब। इसके अलावा आपको बनाना है ये एलिडेट। एलिडेट क्या होता है ये आप अच्छे से जानते होंगे जिन्होंने फील्ड वर्क किया है। इसमें एक आई वेन होती है, एक ऑब्जेक्ट वेन होती है। ऑब्जेक्ट वेन के ऊपर क्या लगा था, घोड़े का बाल लगा होता है, ठीक है ना। आई वेन में तीन छेद होते हैं, एक दो तीन, एक दो तीन। ऊपर वाला नीचे के स्थान को देखने के लिए काम आता है, नीचे वाला ऊपर के स्थान को देखने के लिए काम आता है, और बीच वाला मध्यम स्थित या समतल धरातल पर स्थित ऑब्जेक्ट को देखने में काम आता है, ठीक है ना। इसके बाद है आपका टेप, यानी कि जिसे अपन टेप ही बोलेंगे, क्या बोलेंगे, फीता, और जो कीलें होती है उसकी आवश्यकता होती है। इसके बाद है आपका साहुल दंड, प्लम्बोब, ठीक है, जिसे बोलते हैं। ये जो Plane Table है और जो धरातल है उन दोनों के बीच में केंद्र का निर्धारण करने का काम करता है। ये Plane Table पे केंद्र है और ये धरातल का केंद्र, इन दोनों को मिलाने का काम कौन करता है, तो ये साहुल दंड करता है, ये साहुल पिंड करता है। और ये एक होता है सेविंग पेनल्टी, पेनल्टी नहीं बोलेंगे, दंड बोलेंगे, गलत लिखा बच्चे ने, ठीक है ना। इसमें दो रंग होते हैं, ठीक है ना, ब्लैक और वाइट, जिसके माध्यम से ऑब्जेक्ट को देखा जाता है। इसके बाद आता है आपका ट्रफ कंपास, जिसे दिशा सूचक यंत्र बोलते हैं। ये सदैव उत्तर में या उत्तर दिशा को प्रदर्शित करता है। इसमें एक नॉब होती है, ठीक है, जो बीच में लगी रहती है, वो हमेशा कि, किस ओर डायरेक्शन करती है, ये नीडल उत्तर दिशा को, और इसके जस्ट अपोजिट कौन सी दिशा होती है, दक्षिण दिशा। मैग्नेट होता है इसमें, तो जब भी आप फील्ड वर्क कर रहे हैं तब आपको कोई लोहे की चीज़, बेल्ट वगैरह सब पे रखा तो उसको दूर रहना चाहिए जब इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद आती है आपके प्रिज्मेटिक कंपास की ग्रेजुएटेड रिंग। जो प्रिज्मेटिक कंपास होता है उसमें आप एक रिंग देखोगे गोल गोल, उसी का नाम होता है ग्रेजुएटेड रिंग। ग्रेजुएट इसलिए बोलते हैं इसको, ये निर्बाध रूप से गति करती रहती है, घूमती रहती है, तो उसको फिक्स करना होता है। तो जब ये नॉर्थ दिशा में आ जाती है तो अब इसको फिक्स कर दिया जाता है स्क्रू के माध्यम से। ये रहा आपका प्रिज्मेटिक कंपास, इसी में बीच में लगी रहती है ग्रेजुएटेड रिंग। अब इसका क्या कैसे फंक्शन है वो आप जब पढ़ोगे समझोगे तब आपको समझ में आएगा। इसमें एक होती है ऑब्जेक्ट, ये होती है आई वेन और ये होती है ऑब्जेक्ट वेन. हॉर्स शू बाल होता है इसमें भी, बीच में ग्रेजुएट रिंग होती है, नीचे ट्राइपॉड होता है, ठीक है। यहाँ से दिग्मानों को पढ़ा जाता है, ठीक है। जब मैं आपको कभी Prectical से बताऊंगा तब और आपको अच्छे से बता दूंगा। तो I hope ये चीज़ें समझ, ये बेसिक फाइल है, ये कम से कम चीज़ें होनी ही ज़रूरी है फाइल में। जैसे ये प्रिज्मेटिक कंपास हो गई, ग्रेजुएट रिंग हो गई, ट्रफ कंपास हो गया, साउल दंड साउल पिंड हो गया, टेप हो गई, एलिडेट हो गया, ये जो कन्वेंशन सिम्बॉल्स होते हैं वो हो गया, ट्राइपॉड स्टैंड हो गया, नट हो गई, Plane Table हो गई, ठीक है ना। बाकी ये चारों शीटें आपकी चार और चार आठ होनी चाहिए कम से कम, और ज़्यादा से ज़्यादा आप सोलह सोलह और बीस भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे आपके सर बोले वैसे, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखना। I hope ये फाइल का डेमो आपको समझ आया होगा कि किस तरह क्या करना है। इसी क्रम में ये जमी होनी चाहिए, ये इसका सरल सीधा सा क्रम है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.